Hello, my name is Tarun Agarwal और जैसे कि आपको पता है अभी मार्केट में मतलब यूट्यूब पे एक बहुत ही वायरल एक तरीके से टॉपिक चल रहा है जो कि है vivek bindra और sandeep maheshwari के बीच में जो कंट्रोवर्सी चल रही है। तो उसके बारे में बहुत सारे मतलब मैंने उन दोनों की मतलब अभी जो sandeep maheshwari की जो वीडियो वो मैंने देखी और एक्चुअली क्या है कि इस वीडियो में मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू देने वाला हूँ, ओके, कि बहुत सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करूँगा। पहली चीज़ कि क्या vivek bindra जो हैं उनका जो बिज़नेस मॉडल है क्या वो फेक है, क्या वो उसके अंदर कुछ फ्रॉड है, क्या vivek bindra आ, लोगों को पागल बना रहे हैं, क्या उन्होंने कुछ गरीब लोगों को लूटा है। तो जो भी है ये सब जो बातें चल रही हैं, लोग कुछ लोग sandeep maheshwari के फेवर में बोल रहे हैं, कुछ लोग vivek bindra के फे, फेवर में बोल रहे हैं। आज मैं बिना किसी के फेवर में बोले हुए मैं बस अपना पॉइंट ऑफ व्यू देने वाला हूँ, ओके। मैं किसी के फेवर में नहीं बोलूँगा, I am just going to give you my point of view, okay, because this is so important. Because मुझे लगता है sandeep maheshwari और vivek bindra ये दोनों ऐसे यूट्यूबर्स हैं, मैं हंड्रेड परसेंट श्योर समझता हूँ इस चीज़ को कि आप भी uh, इन दोनों ही लोगों से आपने बहुत कुछ सीखा होगा, करेक्ट। मैंने इन दोनों ही यूट्यूब चैनल से बहुत कुछ सीखा है, मैंने खुद इन दोनों ही लोगों की मैं रेस्पेक्ट करता हूँ। बट एक थोड़ा सा एक वीडियो, एक दस मिनट की वीडियो की वजह से क्या हम इनमें से किसी एक के बीच में कॉम्पिटिशन करते हैं कि भाई vivek bindra ज़्यादा बेटर है, sandeep maheshwari बेकार है, इन दोनों के बीच में हम कॉम्पिटिशन क्यों कर रहे हैं? तो इसके बारे में मैं कुछ अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर करने वाला हूँ। इन दोनों ही चैनल ने बहुत वैल्यू दी है, करेक्ट। सो एक्चुअली uh, मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि आपको ऑलरेडी पता है कि ये क्या कंट्रोवर्सी है, क्या चल रहा है, बट स्टिल मैं आपको बताऊंगा जैसे कि जल्दी से क्विकली ब्रीफ कि sandeep maheshwari जो हैं उनका जो सीरीज़ uh, चल रही है बिजनेस मास्टर सीरीज़, उसमें किसी ने बोला कि यार एक बिग बिग scam एक्सपोज करते हुए उन्होंने बहुत बड़ा स्टेटमेंट लिखा है। और ये एक कोई स्टूडेंट है bada business डॉट कॉम जो कि vivek bindra का है, और इन्होंने बोला है कि यार मेरे को मतलब मैंने उनका कोर्स लिया और मेरा कुछ भी नहीं हुआ और एक तरीके से फ्रॉड है, उसमें कोई वैल्यू नहीं है। Let's see, छोटा सा देखते हैं।
लेकर जो कोर्स को लेकर, वो एक्चुअल में कुछ भी नहीं था उसमें, सब फेक था सब।
कितने पैसे दिए आपने वहां पर?
और पचास हज़ार दिए थे सर मैंने।
पचास हजार रुपए?
जी सर।
मैंने यूजुअली जो देखा है यूट्यूबर्स वगैरह जो करते हैं वो तो दो चार पांच हजार रुपए का होता है।
हाँ। हाँ, लेकिन वो काफ़ी बड़े यूट्यूबर है सर, काफ़ी बड़े।
इंडिया के या बाहर के हैं?
नहीं सर, इंडिया के सबसे मतलब काफ़ी नाम है उनका यूट्यूबर में।
उनका कोई कोर्स आपने लिया जिसके लिए आपने पचास हजार रुपए दिए।
हाँ। बिल्कुल।
अब इसमें दिक्कत क्या है?
इसमें दिक्कत ये आ रही है ना, जो कोर्स जिस तरह से उन्होंने बनाया था, जिसका
अब बेसिकली पूरा पूरा घुमा फिरा के आप पूरा वीडियो देखेगा, मैं पूरा नहीं दिखाना चाह रहा हूँ। इस पूरी वीडियो में ये बता रहे हैं कि मैंने कोर्स लिया और उस कोर्स में कोई वैल्यू नहीं है, और उसके बाद अल्टीमेटली क्या है कि बाद में vivek bindra बोल रहे हैं, मतलब vivek bindra का डायरेक्टली नाम नहीं लिया गया, बट बाद में जो भी इनकी कम्युनिटी पोस्ट के बारे में आगे देखेंगे कि vivek bindra पूरा नाम लिया जा रहा है। तो बेसिकली क्या है कि इसमें ये बता रहे हैं कि कोर्स में कुछ नहीं था, लेकिन बाद में इन्होंने बोला कि यार आप आ, मेरे कोर्स को बेचो और रुपये कमाओ, ओके, कुछ कुछ इस तरीके से। और फिर उन्होंने बोला कि मैं और कोर्स में कोई वैल्यू नहीं है, और लोगों को भी बेचो और लोगों को बेचो। तो यहाँ पर sandeep maheshwari कुछ इस तरीके से बोल रहे हैं कि यार आप तो पागल बन चुके, मतलब और लोगों को भी पागल बनाओ। तो इस तरीके से बोला गया है और दस मिनट का वीडियो है और इस वीडियो में बहुत ही एक्सप्लोसिव एक तरीके से मैं बोलूँगा कि कमेंट्स आए हैं नेगेटिव, और vivek bindra को scam बोला जा रहा है, बहुत ही उल्टे सीधे कमेंट्स भी इस वीडियो में आए हुए हैं, ओके। तो मैं आपको पहले बताना चाहूँगा, आगे नेक्स्ट एक चीज़ लेके चलते हैं, ये है पूरा ब्रीफ। तो क्या हुआ, इसी के ऊपर sandeep maheshwari जो है उन्होंने अभी दो दिन पहले ही एक कम्युनिटी पोस्ट भी डाला कि मेरी टीम बहुत प्रेशर में है कि मेरी ये जो लेटेस्ट वीडियो है उसको डिलीट कर दिया जाए, और ये डायरेक्टली बोल रहे हैं कि मैंने एक scam को एक्सपोज किया है।
और देखिए मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना चाहूँगा कि देखिए क्या यह वाकई में कि vivek bindra का ये जो पूरा बिजनेस मॉडल है क्या वो वाकई में SCAM है? देखिए मेरे हिसाब से ये बिल्कुल भी SCAM नहीं है। देखिए मेरे हिसाब से मैं आपको उसको प्रूफ करूँगा क्यों। एक्चुअली क्या हुआ कि देखिए मुझे भी अभी याद आ रहा है एक बात कि मेरे एक बहजोई जो कि चंदौसी के पास, मुरादाबाद के पास चंदौसी, चंदौसी के बहजोई, बहजोई भी मेरे एक भैया रहते हैं और मतलब मेरे मामा जी के लड़के, और उनका एक बेटा है। तो एक बार उन्होंने आई थिंक पिछले आठ नौ महीने पहले ही उन्होंने मुझे फ़ोन करके मेरे को बोला था कि, वैसे मेरे घर का नाम बिट्टू है, तो उन्होंने मेरे को फ़ोन करके बोला कि बिट्टू कि भाई मैं इनको ये vivek bindra जो है इनका ये कोर्स है कोई bada business डॉट कॉम, इस तरीके से क्या मैं इसको कराऊँ तुम बताओ, क्योंकि तुम ऑनलाइन कुछ कर रहे हो तो तुम बताओ कि ये ठीक है, फ्रॉड तो नहीं है। तो मेरा भी जो पहला इंटेंशन तो मेरे माइंड, मेरे मुंह से जो पहली चीज़ निकली ना, मैं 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 bada business डॉट कॉम में नहीं हूँ, मतलब मैं इस, इस काम को नहीं कर रहा हूँ, मैं उनके इस इनके इस आई बी सी मॉडल में नहीं हूँ वैसे तो, बट स्टिल मेरे माइंड में जो एक फीडबैक निकला, मैंने भैया को यही बोला कि भैया देखिए एक चीज़ तो श्योर है कि फ्रॉड नहीं है, ओके, लेकिन आ, ये कोर्सेज हैं कुछ जो कि एक प्रोडक्ट के फॉर्म में कोर्सेज, आप उस कोर्सेज से सीखो जितना सीख सकते हो, लेकिन मेन इसके अंदर क्या है कि ये बिजनेस अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। आपके पास प्रोडक्ट आ रहा है एक डिजिटल, डिजिटल प्रोडक्ट के फॉर्म में, एंड देन आप vivek bindra की उस कम्युनिटी के अंदर आ जाते हो, कुछ ना कुछ सीखने को ही मिलेगा। खाली बैठा हुआ है कुछ ना, खाली टाइम पास करने से तो बेटर ही है कि मतलब अगर ये करता भी है तो कोई हर्ज नहीं है। तो उन्होंने भी मेरे को ये बोला था कि पचास हज़ार के आसपास का है, तो मैंने कहा आप देख लीजिए अगर आप पचास हज़ार का इतना कुछ कर सकते हो। तो उन्होंने बोला ठीक है कर लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है रुपए की तो, लेकिन बस ये बताओ फ्रॉड तो नहीं है। मैं बोला नहीं बिल्कुल फ्रॉड नहीं है, ओके। ऐसे मैंने क्यों बोला, बिकॉज मेरे माइंड में एक चीज़ क्लियर है कि देखिए ये एक affiliate मार्केटिंग मॉडल है, सिंपल। अगर मैं बात करूंगा तो देखो मेरा अपना माइंडसेट है, मेरा अपने पॉइंट ऑफ व्यू दे रहा हूँ सिंपल। ये एक affiliate मार्केटिंग मॉडल है जो कि फॉरेन में बहुत ज़्यादा चलता है, इंडिया में भी बहुत ज़्यादा चलता है। अगर आप, अगर मैं चेक करूँ, ओके, देखिए ये कोई लीगली कोई फ्रॉड नहीं है, ओके। अगर हम बात करें बिज गुरुकुल, ओके, बिज गुरुकुल वर्सेस मिलियनेयर ट्रैक, ये सब के सब affiliate मार्केटिंग तो है, ओके। बिज गुरुकुल, लीड्स गुरु, लीड्स गुरु, लीड्स आर, ये सब के सब affiliate मार्केटिंग है और ये बिल्कुल लीगल है, ओके। बिकॉज यहाँ पर आप एक प्रोडक्ट बोल रहे हो, उस प्रोडक्ट को आप दे रहे हो in a form of a digital product, maybe book हो सकते हैं, मे बी वो कोर्स हो सकता है। और जितने भी बड़े बड़े, जितने भी बड़े बड़े कोचेज हैं आज के टाइम में, जैसे एग्जांपल अगर हम चाहते हैं सिद्धार्थ राजशेखर, ओके, तो he is one of the leading coach in India, okay. अगर आप इनका भी देखोगे तो इनका अपना कोर्सेज हैं, इनका, इनका, इनका अपना प्रोडक्ट है। इनकी जो डायमंड मेंबरशिप है वो लगभग आई थिंक दो लाख रुपए की है डायमंड मेंबरशिप, ओके। और डायमंड मेंबरशिप कोई लेता है तो उसको थर्टी फाइव परसेंट वो affiliate पार्टनर भी बन जाता है। मैं खुद कई, कई सारे कोचेस का affiliate पार्टनर हूँ, क्योंकि वो कुछ मेरे फ्रेंड हैं जैसे श्रीराम बेनूर, ओके, वो एक यूट्यूब, यूट्यूब कोच हैं, यूट्यूब कोच है, ओके। उनका भी अपना एक affiliate प्रोग्राम है, ओके। अगर किसी भी, हर एक कोच का होता है, देखिए अगर हम चलते हैं I L H internet lifestyle hub, उनका अपना जैसे सिद्धार्थ राजशेखर का ये उनका है affiliate, affiliate पोर्टल। अगर हम चलते हैं, ठीक है, मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ, ठीक है, मैं खुद इनका affiliate पार्टनर हूँ। देन मतलब मैं डायरेक्टली इनको ऐसे प्रमोट नहीं करता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, आई थिंक एक और पर्सन है अनूप, अनूप भी हो गए, ठीक है। फिर वेल्दी संदीप, ये भी एक कोच हैं, ठीक है, इनका भी अपने खुद का एक affiliate affiliate एरिया है। सो हर एक कोच का एक affiliate पार्टनरशिप प्रोग्राम होती है। हालांकि उनका मेन फोकस उनके प्रोडक्ट के ऊपर होता है, लेकिन affiliate इनकम एक तरीके से उनके स्टूडेंट्स को एक एक्स्ट्रा बोनस वो दे रहे हैं कि अगर आप मेरे पार्ट बनते हो, अगर आपको एक चीज़ अच्छी लगती है, then you can recommend to other people and you can recover your fees. That is the thing. और इसमें कोई भी गलती नहीं है, कोई भी गलत बात नहीं है। हर एक कोच का affiliate प्रोग्राम होता है। अगर मैं आपको बोलूँगा कि जो अगर आप एलेक्स हॉर्मोजी को देखते हो, Alex Hormozi, okay, Alex Hormozi is one of the leading coach, okay. अगर आप इनको देखोगे और ये खुद बोलते हैं one of the best way to generate leads is to, ये जो एलेक्स हॉर्मोजी अगर आप इनको देखोगे, okay, hundred hundred million leads इनकी जो नई बुक आई है, इसमें one of the way to generate leads is by converting your students into your partners, okay, convert your students into partners, क्योंकि it is a win win situation, okay. तो become, create your own affiliate program, okay. तो ये उनका, ये मैं दिखाना चाहूँगा, ये उनका एक, दिस इज एलेक्स हॉर्मोजी, तो ये उनका अपना कहना है। तो आई थिंक ये जो चीज़ें हैं, सब चीज़ें जो डिस्कशन हो रही है कि आ, हमें करना चाहिए कि नहीं, मतलब ये फ्रॉड है कि नहीं, मैं मैं बोलूँगा ये बिल्कुल भी फ्रॉड नहीं है मेरे हिसाब से, okay, it is not at all a fraud. और सीधा राजशेखर होगा, ये जितने भी बड़े बड़े कोचेज हैं सबके सब ये करते हैं और दिस इज़ एब्सोल्युटली फाइन। लेकिन हुआ क्या, ये जो वर्ड यूज़ करा जा रहा है SCAM, मुझे लगता है ये बिल्कुल ही गलत है मेरे हिसाब से। तो मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू भाई, अगर देखिए Sandeep Maheshwari के फ़ैन आप हैं और मैं भी Sandeep Maheshwari का फ़ैन हूँ, मैं तो जस्ट बताना चाह रहा हूँ ये SCAM वर्ड यूज़ करना डायरेक्टली बिल्कुल भी सही नहीं है। बिकॉज इंडस्ट्री स्टैंडर्ड, अगर हम इंडस्ट्री स्टैंडर्ड की बात करें, एक कोच है, मैं रिसेंटली एक पॉडकास्ट सुन रहा था जिसमें जिशान शेख जो सीकन जो चैनल है उनके, उन्होंने जो बना रखा है, उनके साथ एक योगेंद्र करके एक पर्सन आए थे और उन्होंने, ओके, इन्होंने बहुत, डॉक्टर योगेंद्र ने बहुत बढ़िया बात बोली थी। जस्ट देखते हैं जितने भी डिजिटल प्रोडक्ट है उनके साथ एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम यह है कि जितने भी डिजिटल प्रोडक्ट होते हैं उनमें से सिर्फ आठ से दस परसेंट तो लोग देखते हैं, वो उस प्रोडक्ट को कंज्यूम करते हैं, और जो लोग आपके प्रोडक्ट को कंज्यूम नहीं कर रहे वो बाय डिफ़ॉल्ट उनका माइंडसेट ये हो जाता है कि यार इस ये प्रोडक्ट बेकार है, क्योंकि कोई भी अपने ऊपर नहीं लेगा कि मैंने नहीं देखा। ओके, जस्ट सुनते हैं थोड़ा सा।
इनके साथ में डिजिटल प्रोडक्ट के साथ में एक प्रॉब्लम आती है कि मैक्सिमम लोग इन्हें पढ़ते नहीं है। आठ से दस परसेंट लोग ही पढ़ते हैं। जैसे ई बुक दे दी मैंने डिजिटल प्रोडक्ट में ई बुक दे दी है, ठीक है, या कोई मैंने रिकॉर्डेड कोर्स दे दिया, तो दस सौ में से आठ परसेंट की ओपनिंग रेट है, मतलब कि सौ में से आठ परसेंट ये जो एक्चुअली पूरा देखते हैं। मैं पैसे नोटिफिकेशन ऐप में वो जो बड़ी सुरीली आवाज़ है, मतलब कि इतना सुर है उसमें कहती क्या है। सो, हमेशा आपके प्रोडक्ट में अकाउंटेबिलिटी के मैकेनिज्म्स होने चाहिए, अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए कि लोगों ने अगर यूज़ नहीं किया है तो यूज़ नहीं किया मतलब उनका नेचुरल बायस बन गया कि प्रोडक्ट खराब है तुम्हारा।
हाँ, उनको पता ही नहीं है और पता ही नहीं होता खराब।
पता नहीं है तो खराब है, क्योंकि कोई बंदा ये नहीं कहेगा मैंने नहीं पढ़ा है।
हाँ।
ओके, तो ये बहुत ही नेचुरल सी बात है कि देखिए इंडस्ट्री स्टैंडर्ड ही डिजिटल प्रोडक्ट में ये कि लगभग आठ परसेंट लोग ही देखते हैं, कंज्यूम करते हैं कंटेंट को, बाकी लोग कंज्यूम ही नहीं कर रहे और जो नहीं कंज्यूम कर रहे हैं उनको लगता है कि यार ये बेकार है। सो <clears throat> ये this is normal. I want to say this is very very normal and using the word scam, using the word कि मेरे को धमकियाँ मिल रही है, ऐसे मिल रही हैं, तो I am not sure कि क्या चल रहा है, क्या वाकई में कोई धमकी दे रहा है कि नहीं और क्या चल रहा है। I I don't want to support Sandeep Maheshwari, I don't want to support Vivek Bindra, I just want to give you my point of view, simple. लेकिन अब मैं दिख रहा था कि vivek bindra की अगर आप यूट्यूब चैनल पर जाओगे, हालाँकि इन्होंने भी एक sandeep maheshwari को पूरा एक अच्छे से रिप्लाई किया and he is ready and he wants कि sandeep maheshwari उनको अपने, अपने चैनल पर बुलाएँ दोबारा से और वहाँ पर वो जो भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं वो डायरेक्टली वो हर क्वेश्चन का आंसर देने के लिए रेडी हैं। ओके, और हर क्वेश्चन का आंसर देने के लिए रेडी हैं। ओके, जो बिग SCAM exposed, ये बहुत बड़ा वर्ड यूज़ करा हुआ है, इसके मतलब आई थिंक खफा है जो कि नेचुरली होने चाहिए। मैं आपको बोलूँगा vivek bindra का बहुत पुराने पुराने कुछ वीडियो अगर आप देखोगे, एक साल पहले एक वीडियो है, क्या आईबीसी एक स्कैंडल है, तो जो भी क्वेश्चंस, जो भी लोग, हम लोग एक पॉइंट ऑफ व्यू बना रहे हैं कि यार sandeep maheshwari जो बोल रहे हैं बिल्कुल सही बोल रहे हैं, vivek bindra लोगों को पागल बना रहे हैं, ये सब चीज़ें जो हम देख रहे हैं लोगों के कमेंट्स। ओके, मैं आपको बोलूँगा कि देखिए ये सब चीज़ें ऑलरेडी आंसर कर चुके हैं vivek bindra. अगर हम उनकी इस वीडियो को देखेंगे
एक आईबीसी बिजनेस कोचिंग प्रोग्राम है। ये वो प्रोग्राम है जिसमें आता है आदमी, ट्रेनिंग लेता है, चला जाता है। उसके ऊपर है बीसीपी प्लस। इसमें क्या है, जैसे आपने कभी मेरे वीडियो शेयर किए होंगे, कोई वीडियो आपको पसंद आया महाराणा प्रताप पे, रतन टाटा पे, किसी भी आप विषय पे मेरा वीडियो आपको पसंद आया, आपने किसी को शेयर किया, पर आपको उसके बदले कुछ मिलता नहीं है। बीसीपी प्लस ऐसा है कि आप किसी को रेफर करते हैं, शेयर करते हैं और वो भी खरीद लेता है, तो उसका रेफरल इनकम आपको मिलता है और आपको आईबीसी का पैसा जो आपने दिया था, यानी कि बीसीपी प्लस का पैसा आपको वापस मिल जाता है।
तो आई थिंक इन्होंने पूरा का पूरा एक्सप्लेन कर रखा है ऑलरेडी। आप इस वीडियो को देखोगे उन्होंने सब क्वेश्चन का आंसर दे रखे हैं। किसी ने अपना एक इस पर्टिकुलर वीडियो में इन, इन पर्सन ने अपना एक आ, मतलब एक फीडबैक शेयर किया है कि इनसे नहीं हो पाया, लेकिन ऐसे नहीं कि किसी से भी नहीं हो पाया। ओके, या हम SCAM तब बोलेंगे जब सबके सब बर्बाद हो गए, बट सबके सब बर्बाद नहीं हुए। ओके, इन्होंने एक affiliate marketing का कॉन्सेप्ट निकाला, दैट्स इट। ओके, और एक और इनकी वीडियो देख सकते हैं vivek bindra के चैनल में, कुछ आईबीसी सेल क्यों नहीं कर पाते। आप इस वीडियो देखोगे तो उन्होंने भी बता रखा है कि क्यों नहीं सेल कर पाते। Okay, you need to learn this skill. Okay, तो जो भी है, तो इसी के ऊपर बहुत सारे यूट्यूबर्स ने फिर वीडियो भी बना दी हैं, आप देख सकते हैं बहुत सारी वीडियो बन गई हैं इसी टॉपिक के ऊपर। मुझे ऐसा लग रहा है कि जितने लोगों ने भी ये सब वीडियोस बनाई हैं, ओके, कुछ लोग तो मजाक बना रहे हैं vivek bindra का, मुझे लगता है कि we should stop this, we should stop this. Okay, हम लोगों को इनका मजाक नहीं बनाना चाहिए अभी। उसका रीज़न ये है, सबसे बड़ा रीज़न ये है, मुझे ऐसा लगता है, ओके, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, क्योंकि sandeep maheshwari हर चीज़ फ्री करते हैं, उनका यूट्यूब चैनल फ्री है, उनको वो कुछ बेच नहीं रहे, इसलिए कहीं ना कहीं इमोशनली जो हम लोग हैं, हमारा पॉइंट ऑफ व्यू बन जाता है कि यार Sandeep Maheshwari is the best, वो यार दुनिया के लिए, जनता के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं। लेकिन अगर vivek bindra थोड़ी कुछ चीज़ें बेच रहे हैं, उनके पास कोई अगर प्रोडक्ट है जो कि वो सेल कर रहे हैं, तो हमारा एक माइंडसेट बन जाता है यार कि vivek bindra वर्सेस sandeep maheshwari में हमेशा sandeep maheshwari जीतेंगे in terms of emotional aspect, because Sandeep Maheshwari free में कर रहे हैं सब चीज़ें। मैं बोलूँगा कि सिर्फ फ्री में कर रहे हैं इस वजह से उनके ऊपर एक बायस्ड एक ओपिनियन मत बनाइए इस तरीके से कि he is the best, he is the best. Okay, दोनों ही वैल्यू प्रोवाइड कर रहे हैं भाई, दोनों ही वैल्यू प्रोवाइड कर रहे हैं। अभी संदीप, अभी vivek bindra जो है दस दिन का फ्री एमबीए प्रोग्राम भी निकाल रहे हैं बहुत सारे। अगर आप इनको सिर्फ यूट्यूब चैनल भी देख लोगे तो यूट्यूब चैनल में इतना इमेंस अमाउंट ऑफ वैल्यू है। ओके, तो we should not create this competition between Sandeep Maheshwari and vivek bindra। मुझे लगता है एक uh, गलत चीज़ जो sandeep maheshwari ने करी वो लिखा है scam. You can not say scam to this, it is it is not a scam. ये कोई ऐसा नहीं है जैसे 2023 में ये वीडियो उन्होंने अपलोड करी है तो ऐसा ना हो कि एक नई सीरीज बन जाए scam 2023। No, it is not at all a scam, it is a business model. Okay, simple, it is affiliate model जो कि बनाया गया है और सारे क्वेश्चन का आंसर vivek bindra ऑलरेडी अपनी किसी पुरानी वीडियो में दे चुके हैं। सो बिज गुरुकुल, लीड्स, लीड्स गुरु, ये सारे के सारे जो मॉडल हैं इसी पे ही चल रहे हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि एक्चुअली अगर देखिए अब हम पॉइंट ऑफ व्यू देखते हैं जो लोग ऑलरेडी बड़ा बड़ा business में हैं, जो मैंने देखा है एक जो वो वो लोग जो प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं वो ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं कि उनको लगभग पाँच छः हज़ार रुपये में कुछ लीड्स दी खरीदी जाती हैं, वो खरीदते हैं, कोई digital marketing उनके जो हेड होते हैं वो उनको खरीद के देते हैं और वो पे करते हैं लीड्स के लिए, फिर वो कॉलिंग करते रहते हैं। तो ये काम बहुत ही बेकार है। अगर आप इस तरीके से इस business को बिल्ड करो तो बहुत ही बेकार है। टिपिकली अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट को बेचना है then you must learn how to nurture leads, how to attract leads, how to target right audience, how to give them value, how to tell them what, how to give them presentation that इस, इस, इसके अंदर क्या है, what is there for you, and let them decide कि ये उनको करना चाहिए कि नहीं। ओके, सो एक प्रॉपर एक business है, ये प्रॉपर business है जिसको आप bada business डॉट कॉम में ये जो मॉडल है इसके थ्रू आप रुपए अर्न कर सकते हो, आप कुछ सीख भी सकते हो, उनकी कम्युनिटी में भी आ गए देन. बट किसी को कुछ चीज़ बेचने के लिए you need to learn some skills. Okay, जो डिजिटली अगर आपको करना है तो यूट्यूब पे जाओ, कंटेंट बनाओ, गुड क्वालिटी वैल्यू प्रोवाइड करो, उनको बताओ कि इसके अंदर क्या क्या फ़ायदे हो रहे हैं, only then you can do it. Okay, अगर आप सिर्फ, मुझे लग रहा है bada business डॉट कॉम जो लोग कर रहे हैं काम वो फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं कॉल कर करके लोगों को, तो कॉल वॉल करोगे फिर रुपया खर्च करोगे एडवर्टाइजमेंट पे, यहाँ पर फ्रस्ट्रेशन आ रही है और उस फ्रस्ट्रेशन की वजह से कुछ लोग निगेटिव हो गए हैं और निगेटिव होने की वजह से वो लोग मतलब इस तरीके से गलत गलत चीज़ें बोल रहे हैं। नाउ अगर मैं आपको बोलना चाहूँगा कि ऑडियंस आप लोगों के लिए जो आप मुझे सुन रहे हो, तो दो टाइप की ऑडियंस है। एक वो ऑडियंस जो ऑलरेडी bada business डॉट कॉम में ये मतलब अपना रुपये इन्वेस्ट कर चुके हैं, ओके, vivek bindra का जो मॉडल है उसमें रुपये इन्वेस्ट कर चुके हैं। दूसरे वो लोग जो इन्वेस्ट नहीं कर चुके हैं। देखिए जो लोग रुपये इन्वेस्ट कर चुके हैं, मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा wait for Vivek Bindra's reply on this. Okay, मैं आपको बोलूँगा कि don't worry, actually the thing is बस क्योंकि ये एक बिग scam करके बोल दिया बड़ा बड़ा, वो भी बहुत बड़े यूट्यूबर ने, sandeep maheshwari ने, और कहीं ना कहीं इसकी वजह से हर्ट हुआ vivek bindra के ब्रांड इमेज को, which is very much understandable, और this happens in business. So मैं आप लोगों को बोलूँगा अगर आपके रुपए लग चुके हैं तो डोंट वरी, मतलब at least wait for Vivek Bindra to reply on this. Okay, and you know he is a master in business. Okay, both both are businessman, Sandeep Maheshwari and Vivek Bindra both are businessman. He is master in this and definitely he is going to reply on this. Okay, so wait for him, okay, trust him and wait for him.
नेक्स्ट, जो लोग ने इन्वेस्ट नहीं किया, तो मैं आपको बोलना चाहूँगा कि इन दोनों की जो कंट्रोवर्सी हो रही है, जो आपस में जो डिस्कशन हो रहा है, ठीक है आ, क्या आप देख रहे हो, बट मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगा, एक पॉइंट ऑफ व्यू आप लोगों को देना चाहूँगा। vivek bindra वर्सेस sandeep maheshwari में किसी एक पर्सन की साइड मत लो आप, ओके। जैसे एकदम से मुझे याद आ रहा है एक बार थ्री इडियट अगर आपने मूवी देखी होगी, जिसमें आमिर खान और जो उनके दो फ्रेंड्स होते हैं वो लोग किसी शादी में चले जाते हैं और उस शादी में एकदम से जो प्रिंसिपल होते हैं उनके एकदम से पकड़ लेते हैं, अरे भाई तुम, उन्हीं की बेटी की शादी होती है और शादी में वो फ्री में खाना खाने के लिए चले जाते हैं। तो एकदम से वो प्रिंसिपल जो होता है उसको पकड़ लेता है, वो बोलता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तो फिर एकदम से घबरा जाते हैं, भाई तुम किसकी साइड से हो, लड़के वालों की साइड से हो लड़की वालों की साइड से हो। तो एकदम से आमिर खान एकदम से घबरा के एकदम से बोलते हैं, सर ना हम लड़की वालों की साइड से ना लड़के वालों की साइड से, हम साइंस की साइड से। <laughs> तो इस तरीके से उन्होंने संभाला। सिमिलरली मैं आपको बोलूँगा ना vivek bindra का साइड लो ना sandeep maheshwari का साइड लो, आप साइड लो वैल्यू वैल्यूएबल कंटेंट का। sandeep maheshwari का कोई कंटेंट देखो या vivek bindra का कोई कंटेंट देखो, वैल्यू अगर आपको मिल रही है तो देखो, वैल्यू नहीं मिल रही तो मत देखो। And I am very much sure दोनों से आपको वैल्यू मिल ही रही है। मैं खुद vivek bindra का चैनल देखता हूँ, sandeep maheshwari का चैनल देखता हूँ, मैं किसी का भी चैनल अनसब्सक्राइब नहीं करने वाला हूँ। इन दोनों के चैनल मैंने सब्सक्राइब करें and I want to continue subscribing these channels. I I will continue to watch their videos, I will continue to learn from them. Okay, so don't take one person side. Okay, it is दोनों के बीच में जो भी चल रहा है they will sort it out. The thing is कि bada business डॉट कॉम को scam मत बोलो, बस मैं बोलूँगा इतने बड़े बड़े ओपिनियन अपने मत दो कि scam है, ये है वो है। ब्लाइंडली किसी एक पर्सन को सपोर्ट मत करो। और खासकर sandeep maheshwari को जो लोग सपोर्ट कर रहे हैं, मुझे लगता है वो सिर्फ इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि वो हर चीज़ फ्री में कर रहे हैं, तो इसलिए कि इमोशनल कनेक्ट हो जाता है, झुकाव हो जाता है कि भाई ये फ्री कर रहे हैं तो जनता के लिए बहुत बड़े वो हैं। पर मैं बोलूँगा vivek bindra भी, उन्होंने भी इक्वली बहुत अच्छा काम किया है। और अगर वो कोई प्रोडक्ट दे रहे हैं, इतने सारे लोगों को वो इन्वाइट करते हैं, अच्छी क्वालिटी का कंटेंट दे रहे हैं, इतने सारे लोगों की लाइफ उन्होंने अच्छी करी है बिकॉज ऑफ गुड कंटेंट, बस क्योंकि उनके पास कोई पेड प्रोडक्ट है इसकी वजह से आप बायस हो रहे हो और नेगेटिव हो रहे हो उनके लिए, तो ये बात मेरे ख्याल से बिल्कुल गलत है। आपके क्या पॉइंट ऑफ व्यू उसके ऊपर, आप मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो के नीचे डाल सकते हो। मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू मैंने आपको दिया सब कुछ, आप भी शेयर करिए इस कमेंट बॉक्स में, मैं डेफिनेटली आप लोगों के कमेंट्स पढ़ना चाहूँगा। And let's continue supporting both of these people. These are the मतलब we should proud that they are they are Indians and they are part of our country. They are the big YouTubers, okay? So uh, thank you Sandeep Maheshwari, thank you Vivek Bindra for being with us, okay, and uh, teaching us, okay? Thank you. So check out the link in the description, मेरे कुछ लिंक से देख सकते हो और मैं आपके लोगों के कमेंट्स पढ़ना चाहूँगा, देखते हैं, ओके? आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर कर सकते हो। Thank you.